Uttar Pradesh special task force और बहराइच पुलिस के जॉइंट ऑपरेशन में पचास हजार का इनामी पन्ना यादव मुठभेड़ में मार गिराया गया है। पुलिस ने उसके कब्जे से भारी मात्रा में असलहे और कारतूस बरामद किए हैं। आपको बता दें कि पन्ना यादव गोरखपुर में जेलर की पिटाई कर चुका था। यही नहीं, वो एक बार गोरखपुर जेल से फरार भी हुआ था। पन्ना यादव के ऊपर तीन दर्जन से अधिक संगीन अपराधों के मामले दर्ज हैं। इनमें महाराजगंज, गोरखपुर, बाराबंकी, लखीमपुर खीरी, आजमगढ़ में पन्ना पर केस दर्ज हैं। खबर यूपी के बांगरमऊ से है, जहां आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर भीषण दुर्घटना हुई। तेज रफ्तार बस डिवाइडर से टकराकर पलट गई। बस चालक को झपकी आने से यह पूरा हादसा पेश आया। दिल्ली से बिहार जा रही थी स्लीपर कोच और इस बस में सवार थे चालीस यात्री। हादसे में एक किशोर की यहां पर मौत हुई, पांच यात्री गंभीर रूप से घायल। जम्मू कश्मीर के राजौरी के नौशेरा सेक्टर में एक बार फिर पाकिस्तान की ओर से सीज फायर का उल्लंघन करते हुए फायरिंग की गई। इस घटना में एक जवान शहीद हुआ है। पाकिस्तान की ओर से की जा रही फायरिंग का भारतीय सेना ने भी जवाब दिया। पाकिस्तानी सेना पिछले काफी दिनों से बॉर्डर पर भारतीय सेना की पोस्ट को निशाना बनाते हुए फायरिंग कर रही है।